So, पिछली एक विग से मैं काफी प्रीमिम हेटफोन यूज कर देवा रहा हूं जो कि आता है कुलर मास्टर के दफ से उनका MH650 यह जो हेटफोन है यह काफी अच्छा कमफर्टेबल ओर दायर हेटफोन है इस वाली हेटफोन की मुझी फ्लेक्सिबिलिटी एंड कमफर्ट एंड RGB इंप्लिमेंटेशन मुझी काफी ज्यादा अच्छी लगी अगर आपको इंट्रस्ट है इस कूलर मास्टर के MS650 में आपका बजट पांच से साले 5000 रुपय के अंदर है आपको उस बजट रेंग में एक अच्छा गेमिंग हेटफोन चीह आपकी गेमिंग रिक्वार्मेंट के लिए तो मेरी साब से यह वाला वीडियो है आपके लिए काफी अच्छा हो सकता है तो अगर आपको इंट्रस्ट है तो इस वाले वीडियों को आप पूरा लास तक जरूर देखें बिकास इस वाले वीडियो में हम लोग इस ही कूलर मास्टर के में सिक्विट को इन देप बात करने वाले हैं क्या एटफोन कैसा है एंड क्या एटफोन आपके लिए वर्थ होगा या फिर नहीं सो प्लीज लास तक जरूर देखिए ना फरस अफर अफर अपने समार्ट फोन के साथ पर्सकायर कर सकते हैं उसमें यूज कर सकते हैं उसके बाकों हमारा एक को मायक्रों जो की डिटायचीबल मायक्रों से वह देखने को मिल लियाता हैban और वाक्स लकाया गया दाखिपे ले ग्रहं कॉक्षक्य को मुजशन 아무ली श्यक्मिरे यह जमा अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करो तो ये पूरा हेटफोन जो प्लास्टिक बिल्ड है काई बे मतलब मेटल वगेरा का यूज नहीं किया गया है बट ओवरल प्लास्टिक की क्वालिटी है वो काफी दा सही है और प्रीम लगता है अगर मैं इसकी फ्लेक्सिबिलिटी की बात करो तो भाई पहले मैंने कभी पे ऐसे हेटफोन को नहीं ट्राइ किया है अब ये वाला जो हेटफोन है ये काफी जादा फ्लेक्सिबल है आप इसको किसी भी तरह से मोड सकते है इसमें जो मेटिरियल यूज़ के है वो रबर के लगता है बट अक्च्वल में वो प्लास्टिक है अगर मैं प्लास्टिक के रबर है दोनों का मिश्चर हो सकता है बट और ये काफ यदा फ्लेक्सिबल है ये मेरी साथ तूटने तो नहीं वाला इसके जो वायर भी वो ब्रिडर है और इसकी जो लेंथ है वो लगबग दो सबादो मीटर के आसपास है तो यानि कि आपका PC जितना भी दोर है कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली जो लेंथ है वो सफिशेंट है अगर मैं क्वालिटी की बात करें उस वायर की तो ये वायर जो ब्रिडर तो है बट थोड़ी से मुझे ये हाड लगी थोड़ा और सॉफ्ट होता है तो मुझे और भी जादा बेटर लगता बट और यहां पर आपको USB कंट्रोल दिखने को मिल जाता है यानि कि यह जो हेड़वन है यह सिर्फ एक USB हेड़वन है और जो USB इसमें गौल्ड प्लेडर लिए USB का यूज़ किया गया तो और रहाल मुझे काफे दर सही लगा अब एक कम्प्लेंट मुझे है कि कोई भी हेड़वन होता है अगर वो वायर हेड़वन है तो वो इस लुक ची होता है जो एंड जो हेड़वन के वायर होते है मतलब वो थोड़ा सा अनोइंग मुझे लगते परसनली अब यह मेरी हो सकती परसनल प्रिफरेंस हो सकता है आपको कोई प्रोब्लम नहीं है बट मुझे थोड़ा सा प्रोब्लम लगता है कि जो वायर होना अब भाई ये वाले जो हैटफोन है, सबसे अची बात है कि ये एक over the ear headphone है और इसका जो all shape है वो इतना ज्यादा sufficient है, इतना बड़ा है कि जो आपका इतना भी बड़ा कान है, वो आपके around ही रहता है, आपके कानों पर नहीं रहता है उससे जो है comfort आपको काफी अच्छा मिलता है, सबसे पहली बात तुई है अगर थोड़ा बड़ी छोटा कुछ headphones होते हैं, जिनके मतलब जो ear cups होते हैं, वो थोड़े चोटे होते हैं और वो proper over the ear headphone नहीं होते हैं, बट ये वालो जो headphone है, ये प्रोपर over the ear headphone है और यहां पर आपको कानों में कोई भी stress नहीं पढ़ने माला, ये एक काफी अच्छी बात है और इसके बद मुझे ये अच्छी लगए कि जो इसमें की गए वो काफी जादा सौफ्ट है इसके इसके अंदर आपको एक breathable fabric का यूज किया गया है, जो कि मतलब अपने आप में काफी ता सही चोइस होती है अगर मैं headphone वगए बात करूँ, बिकास लाइक जो भी normally headphones आते हैं उनमें आपको PU leather देखने को मिलता है जो कि time to time मतलब, मतलब खतम हो जाता है, खराब हो जाता है और वो बहुत जादा nasty लगता है अगर उसमें एक problem यह होती है कि like, वो PU leather है तो आपको air ventilation उतने अच्छे से नहीं हो पाता आपके कारों कानों के around, गर्मी के दिन में वो थोड़ा बहुत मतलब पसीना अगरा हो जाता है तो वो थोड़ा सा uncomfortable होता है वो थोड़ा चिप-चिपट हो जाता है बट यहाँ पर जो fabric यूज़ के आगए वो काफ़ेदा अच्छा है और breathable भी है और और यहाँ पर आपको जो मतलब comfort बगरा मिलता है वो काफ़ेदा सही रहता है मुझे भाई मैं फर्स टाइम ब्रीदेबल मतलब फैब्रिक वाला headphone यूज़ कर रहा हूं तो आप उस टाइम पर आप इसको replace भी कर सकते हैं बट मुझे नहीं लगता है कि यह fabric वाला मतलब उतना जल्दी खराब होगा बट यहाँ एक अच्छा option है और यहाँ पर मैं कहना चाहूंगी जो इसके soft मतलब जो ear cups में जो cushioning की गई ना वो काफ़ जदा soft है और काफ़ जदा thick भी है और जो headband में भी cushioning की गई ना वो भी काफ़ जदा soft और काफ़ जदा thick है तो मतलब कुशनिंग से definitely comfort काफ़ जदा अच्छा होता ही होता है and the best part वो यह है कि भाई इसमें आपको swivel and tilt का support मिलता है जो की मतलब हर headphone में होना चाहिए हर over the ear headphone में होना चाहिए अब भाई normally हम लोग headphone पहनते हैं तब तो सही है and उसके बद जब हम लोगों को rest करना होता है तो हम लोग उसको ऐसे करते है तो वो काफ़ी जदा annoying रहता है भाई मतलब वो उतना जदा comfortable नहीं रहता but आप इसको swivel करके आप कुछ इस तरह से इसको easily रख सकते है and यह best part मुझे लगा इस वाले headphone का because यहां पर काफ़ी दा easy रहता है आप normally walk कर सकते हैं जो भी कर सकते है but overall यह एक अच्छी बात है and उससे भी अच्छी बात मुझे यह लगे कि जो इसका height adjustment lever है वो मतलब मैंने अब तक का सबसे best मतलब जो height adjustment lever है वो इस वाले headphone मुझे लगा because यह काफी ज़ादा soft है and एक काफी ज़ादा satisfying सा sound इसमें करता है अब मैंने और भी अच्छी headphone को use किया हुआ है but उसमें and इसमें जो इसका height adjustment है वो काफी ज़ादा solid and काफी ज़ादा अच्छा है and इसमें थोड़ा बहुत मुझे लगता है कि metal sheet का use किया है height adjustment वाले part में but overall भाई इसका height adjustment and swivel and tilt वगएर न यह आपके comfort को next level पहुचा जाता है I mean आप किसी पी तरह से आपको मतलब थोड़ा बहुत भी problem नहीं होती and उसे की नीचे आपको एक mic mute and unmute का button देखने को मिल जाता है and उसे की नीचे आपको आपका जो microphone का 3.5mm jack वो आपको देखने को मिल जाता है left side के earcups में and वहीं पर right earcups की बात करो सुँँ यहापे आपको दो buttons देखने को मिलते है एक तू होगया आपका 7.1 surround sound का यानि कि इस वाले button को प्रेस करेंगे ना तो आप directly 7.1 surround sound में मतलब इंटर कर लेंगे and उसके बाद आपको एक button लिलते है जो की है RGB बटन आप इससे इसकी RGB को control या फिर on off कर सकते है so now आप बात करते हैं इसके software के जो की है Cooler Master का Master Plus software अब इस वाले software से आप इस वाले headphone को पूरी तरह से control कर सकते है यानि कि अगर आप चाहे तो इस वाले headphone को ट्यून कर सकते है अपने according अगर आपको थोड़ा बहुत audio की knowledge है तो आप equalize कर सकते है इस वाले headphone को काफी दा easily अगर आप चाहे तो इस वाले headphone में अपना 7.1 surround sound में अपना 7.1 surround sound में अगर मुझे मतलब इसमें नहीं होता है जो की एक plus added point है and वहीं पर इस software के तुरू आप इसकी RGB को भी control कर सकते है अब यहां पर मुझे इसका RGB पार्टनर को काफी जदा अच्छा है आज के टाइम पर हर gaming मतलब चीज में RGB होना चाहिए भाई SSD में power supply में आ रही है तो भाई headphone तो दिखने वाला है तो इसमें भी तो होनी चाहिए बढ़ यहां पर अगर मैं इसके RGB implementation की बात करो ना तो वह normal non RGB वाले बंदे को भी ना वह काफी दा सही लगेगी कोई flashy मतलब add नहीं कर रहा है अब यहां पर इसकी जो मतलब RGB वह भी काफीदा bright है और यहां से आप कोई भी color change कर सकते है अगर आप चाहा है जो भी color static color चाहा है वो कर सकते हैं यहां फिर आपको breathing अगरा effect तो देखने को मिल नहीं रहा है तो यहां पर मतलब आप साभी चीज नहीं है वाला software उतना सथा refined नहीं है I don't know because मैं जब इसको मतलब first time software को open किया तो मतलब काफी time में open हुआ और उसके बाद काफी problem मुझे software को करने में तो हां थोड़ा बहुत tuning के मुझे लगता है कि जरूरत है जो कि मैंने personally feel किया हुए हो सकता है कि मेरे PC में थोड़ा बहुत मतलब premium थोड़ा अच्छा होना चीजिसे की other brands का होता है but overall मुझे और इससे जादा कोई problem नहीं है and now finally बात करते इस वाले headphone की sound quality की अब भाई मुझे जो है इसका sound quality ना वो काफी दर subtle and काफी दर rich लगा अब यहां पर अगर मैं बात करो अपने experience की gaming गगे रगी तो भाई मैं सिफ और सिफ एपेक्स लेजेंड खेलता हूं and उसमें जो मेरा experience रहा है जो इने में के first steps है जो मतलब bombs के explosions है वो काफी जादा मुझे अच्छा experience रहा है अब मैंने और भी headphones यूज के जैसे कि मैंने HyperX का Cloud 2 मैंने यूज किया हुआ है थोड़ा बहुत but मुझे उसमें एक problem थ करता हूं gaming में अब यहां पर मुझे इस वाले headphone में जो loudness मिली वह भी काफी जादा अच्छी है अब यहां पर बात करो लाइक इसके high frequency की तो भाई यहां पर काफी जादा अच्छी इसके high frequency है normally जो भी gaming headphones होते है ना उनकी high frequency अच्छी होनी चाहिए because यहां पर जो gaming में ना low frequency उतनी जादा matter नहीं करती है जितनी की high frequency matter करती है अब यहां पर जो इसका trouble वगए रहा है वह काफी जादा सही है आप काफी जादा easily जो भी आपके enemy वगए रहा ना उसकी footstep काफी जादा अच्छी से आपको मतलब सुनाई देती है और अगर मैं बात करूई low frequency की तो यहां पर low frequency मुझे काफी जादा subtle लगी I mean कुछ headphones होते हैं जो कि काफी जादा bass होने के वाएसर मतलब पूरा muffled sound करते हैं and overall इसमें ऐसी कोई भी बात नहीं काफी जादा crystal clear इस वाले headphone में सुना जाता है थोड़ी बहुत mid-tone से थोड़ी बहुत improve हो सकती थी but overall जो मेरा experience रहा है इस 10.1 surround sound के वैसे जो मेरा movie experience रहा वो काफी जादा अच्छा रहा या फिर हो सकता है इसका driver थोड़ा जादा अच्छा हो but overall इस वाले headphone में आप काफी अच्छे से movie भी enjoy कर सकते हैं and उसी के साथ इस वाले headphone का जो मतलब music listening experience भी रहा है वो भी काफी जादा अच्छा रहा है अगर यह headphone काफी अच्छा शाइन करता है सो अब बात करते हैं इसके microphone के बार में जैसे कि मैंने कहा कि यह microphone यह detachable microphone है तो अगर अपको नहीं यूज करना तो आप इसको simply रख सकते हैं but यहां पर यह microphone यह काफी अफ्लेक्सिबल यह तो अगर आपको नहीं उसकरना आप सिकते हैं but overall अब ही के ताइम पर जो वह सुने ना वह directly इसी के microphone से रिकॉर्ड हो रहा है और यहां भी जो आप वह सुने ना वह अगर अगर आपके पास कोई एक प्रफेशनल microphone नहीं जैसे कंडेंसर microphone यह कोई भी microphone नहीं तो आप शुरूआत में इसकी microphone क्वालिटी इतनी अच्छी के आ अगर आपको कैश्वाल डिस्कोर्ड पर चैट वगर अपने अपने फ्रेंड या फिर अपनी कम्यूनिटी के साथ तो वह सबी चीज़े ना आप इस वारे headphone के microphone से काफी अच्छी कर सकते हैं विकोज यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर इसकी माइक क जो quality है वो कैसे लगी क्या अच्छी लगी या फिन नहीं बट मेरी सबसे तो इसकी माइक के quality ना काफी अच्छी है तो फाइनली यह जो कूलर मास्टर का MS 650 gaming headphone ना यह पांच साड़े पांच साड़े पांच सार रुपए हैं तो आप इस वाले headphone के साथ आग बंद कर गई सकत हैं सबसे अच्छी बात है कि यह काफी अधर कमफर्टेवल है अगर आपको बाइव अगेर करना है ना तो जो लिंक वो मेंने description box में as usual दे रखिए तो आप वहां तर जाकर चेक आउट कर लिजिए तो अगर आपको यह वाला वीडियो थोड़ों बहुत अच्छे लगा है इस वाले वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें तो अच्छी गाइस अच्छी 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 अच्छ